सबसे पहले खबर पड़ोसी देश बांग्लादेश से, जहां सियासी तूफान के बीच बांग्लादेश के सेना प्रमुख वकार उज जमान ने देश को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन से मिलकर वो जल्द ही अंतरिम सरकार के गठन की प्रक्रिया शुरू करेंगे। उन्होंने कहा कि देश की जनता शांति बनाए रखने में सहयोग करें। स्थिति की गंभीरता को देखते हुए ढाका हवाई अड्डे को तत्काल प्रभाव से छह घंटे के लिए बंद कर दिया गया है।
बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने इस्तीफा दे दिया है और कामकाज देखने के लिए एक अंतरिम सरकार का गठन किया जाएगा। धैर्य बनाए रखें, कुछ समय दें, हम देश को पेश सभी समस्याओं का समाधान निकालेंगे। कृपया टकराव का हिस्सा ना बनें और शांति के रास्ते पर लौटें। इससे हमारे देश को बहुत आर्थिक और माली नुकसान हो रहा है, लोग मर रहे हैं। मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि समाधान निकाल लिया जाएगा।
इस बीच बांग्लादेश में राजनीतिक संकट गहरा गया है। प्रधानमंत्री शेख हसीना ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। वो दोपहर करीब ढाई बजे एक सैन्य हेलीकॉप्टर से बंग भवन से अपनी छोटी बहन शेख रेहाना के साथ सुरक्षित स्थान के लिए रवाना हुई। इस बीच प्रदर्शनकारियों ने दोपहर करीब तीन बजे गोनो भवन के दरवाजे खोल दिए और प्रधानमंत्री आवास के परिसर में घुस गए। सरकार के खिलाफ जारी इस प्रदर्शन में अब तक सौ से भी ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जिनमें तेरह पुलिसकर्मी और छह पत्रकार भी शामिल हैं। वहां जुलाई से ही हिंसा जारी है। बांग्लादेश में हिंसा को देखते हुए पांच अगस्त से तीन दिन के लिए छुट्टी घोषित की गई थी। वहां कर्फ्यू जारी लगा हुआ है। सेना सड़कों पर गश्त कर रही थी। प्रदर्शनकारी ढाका तक लॉन्ग मार्च कर रहे थे। वो शेख हसीना के नेतृत्व में चल रही सरकार से असंतुष्ट थे। शेख हसीना साल 2009 से ही बांग्लादेश की सत्ता पर काबिज हैं। इसी साल जनवरी में उन्होंने लगातार चौथी बार चुनावों में जीत हासिल की थी। हालांकि इस चुनाव में प्रमुख विपक्षी दल बीएनपी की सक्रिय भूमिका नहीं थी। इसी वजह से चुनावों को एक तरफा माना जा रहा था। विपक्षी दल सरकारी संस्थाओं के दुरुपयोग और अपनी सत्ता के दम से विरोध का दमन करने के आरोप लगाते रहे थे। इनमें विपक्षी कार्यकर्ताओं की गैर न्यायिक हत्या तक के आरोप भी शामिल हैं।
देश में विरोध प्रदर्शन सरकारी नौकरी में कोटे को लेकर शुरू हुए थे। सुप्रीम कोर्ट के इस मामले में दखल देने के बावजूद प्रदर्शनों का सिलसिला नहीं थमा। दरअसल 5 जून 2024 को बांग्लादेश के हाई कोर्ट ने सरकारी नौकरियों में कोटा बढ़ाने का फैसला किया। इसके बाद ढाका के अलग-अलग विश्वविद्यालयों के छात्रों ने इस फैसले के खिलाफ प्रदर्शन का ऐलान किया। कोर्ट के फैसले के बाद सरकारी नौकरियों में छप्पन फीसदी सीटें आरक्षित हो गईं। अलग-अलग वर्ग के लोगों को इसमें शामिल किया गया। सबसे ज्यादा तीस फीसदी सीटें 1971 के युद्ध में शामिल लोगों के घर वालों के लिए थीं। वॉर वेटरन्स के बाद महिलाओं और अल्प विकसित क्षेत्र से आने वाले लोगों का नंबर आता है। इन दोनों के लिए 10-10 फीसदी सीटें रिजर्व की गईं। मूल निवासियों को भी पांच फीसदी सीटें दी गईं और एक फीसदी सीट विकलांग लोगों के लिए आरक्षित हुई। प्रदर्शनकारी छात्रों की मांग थी कि इस आरक्षण को कम किया जाए। सबसे ज्यादा विरोध सेना के परिवार वालों को मिलने वाले आरक्षण का था। और भारत बांग्लादेश पेट्रापोल सीमा को बंद कर दिया गया है। भारत से बांग्लादेश गए सभी ट्रक चालकों को BSF ने वापस भारत बुला लिए हैं। पेट्रापोल सीमा पर सभी को 500 मीटर दूर ही रोका जा रहा है और BSF को high alert पर रखा गया है। और अब खबर संसद से।